नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं एन एम एफ न्यूज। चुनाव आयोग कोई भी नियम बना ले, लेकिन नेता जीतने और माइलेज पाने के लिए किसी भी स्तर तक जाने को तैयार हैं। तभी तो चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी नेताओं की जुबान रुकने को तैयार नहीं है। देखिए ये रिपोर्ट। नेताओं पर लगाम लगाने के लिए चुनाव आयोग हमेशा नए नियम लाता है, लेकिन नेता हर नियम को ताक पर रख देते हैं। कुछ नेताओं को सजा होती है तो कुछ कमियों को देख बाहर निकाले जाते हैं। लेकिन इस बार चुनाव आयोग ने नेताओं पर टेढ़ी नजर रखी है, तभी तो मोदी के मंत्री पर चुनाव आयोग ने अपना चाबुक चला दिया। खबरों की माने तो कर्नाटक के मुख्य निर्वाचन अधिकारी को केंद्रीय राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे के खिलाफ एक्शन लेने की बात कही है। खबरों की माने तो मंत्री ने आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन किया था। आरोपों की माने तो तमिलनाडु के लोग कर्नाटक में आकर बम धमाके करते हैं और बेंगलुरु के एक कैफे में हाल ही में हुए विस्फोट के लिए तमिलनाडु के लोग जिम्मेदार हैं। जानकारों की माने तो लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद चुनाव आयोग की ये पहली कार्रवाई है। चुनाव आयोग से डी एम के संगठन के सचिव आर एस भारती ने शिकायत की थी, फिर चुनाव आयोग ने अड़तालीस घंटे के भीतर ही एक्शन ले लिया। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट आ गया है और उसके मुताबिक राजनीतिक विवाद बढ़ते ही शोभा करंदलाजे ने माफी मांग ली है, लेकिन राजनीतिक पार्टियों ने इसको हथियार बना लिया है और अपने हिसाब से उपयोग करने लगी हैं। मोदी की मंत्री शोभा के बयान को सबसे पहले तमिलनाडु के सी एम स्टालिन ने हमला बोला और कहा कि केंद्रीय मंत्री का बयान खतरनाक है और मैं इसकी कड़ी निंदा करता हूं और कानूनी कार्रवाई करने की मांग भी करता हूं। स्टालिन यही नहीं रुके और आगे कहा कि प्रधानमंत्री से लेकर कैडर तक बी जे पी में सभी लोगों को तुरंत इस गंदी विभाजनकारी राजनीति में शामिल होना बंद कर देना चाहिए। ई सी आई को इस नफरत भरे भाषण पर ध्यान देना चाहिए और तुरंत कड़ी कार्रवाई शुरू करनी चाहिए। इस पर शोभा ने स्टालिन को जवाब दिया और कहा कि स्टालिन तुष्टीकरण की राजनीति कर रहे हैं। रामेश्वरम विस्फोटों के पीछे के हमलावरों को तमिलनाडु के कृष्णगिरी जंगलों में अपनी नाक के नीचे प्रशिक्षित किया गया था, फिर हमला हुआ तो आप अपनी नाकामी से बच नहीं सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे बी जे पी के खिलाफ तमिलनाडु में हवा फैली और विवाद बढ़ता देख शोभा ने माफी मांग ली, लेकिन बयानबाजी अभी भी जारी है।